आज की इस वीडियो में हम आपको दिपिका ककड के ट्विन बेबीज की प्रेगनसी के बारे में बताने वाले हैं जैसे के आप सभी जानते हैं के दिपिका ककड और शोयव इबराहिम टीवी इंडस्ट्री के बहुती खुबसूरत और बहुती फेमस कप्तिल हैं इस जोडि को कौन नहीं जानता और इस जोडि को कौन पसंद नहीं करता कुछ समय पहले ही इस जोडि ने अपने पेरेंट्स बनने की न्यूज अपने फेंस के साथ शेयर की जो के बहुती एकसाइटिंग और बहुती गुड न्यूज थी आपको बताते चलें के दिपिका ककर आल्मोस्ट 5 येर के बाद प्रेगनन्ट बनी है और वो 5 साल बाद अपने बेबी को वेलकम करने वाली है जिसके लिए वो दोनों और उनकी फेमिलीज तो बहुत ज्यादा एकसाइटेड है लेकिन फैंस भी बहुत ज्यादा रिसेंटली दिपिका अपनी प्रेगननसी की जर्नी अपने फैंस के साथ शेयर कर रही है जिसमें वो अपने डिफिकल मूमेंट्स से लेकर गुड मूमेंट्स और अपनी केरिंग मूमेंट्स सब शेयर करती है जिस तरह शोयब उनका ख्याल रगते हैं वो सब कुछ शेयर क जा रही है कि जैसे वो twin babies को accept कर रही है दिपिका ने खुद भी इस बारे में बात की थी के twins babies हो जाएं तो बहुत अच्छा लगता है सुनने में ये बातें बहुत अच्छी लगती है लेकिन जो इस सब से गुजर रहा है उसके लिए ये समय थोड़ा मुश्किल होता है और इ जिनको वो इस समय फेस कर रही है बहुत सारे फेस भी ये ही question कर रहे है कि क्या वो twin babies को accept करने वाली है पर अगर ऐसा है तो वो अपने फेस के साथ इस बात को discuss क्यों नहीं कर रही दिपिका ककर ने अब तक किसी बात को disclose नहीं किया है उन्होंने openly announce तो नहीं किया लेकिन उनक उनके babies healthy हों दोस्तो आपसे ये request है कि नीचे comments में डिपिका और उनके babies के लिए prayer जरूर करें और साथ ही उनके लिए एक like तो जरूर बनता है और दोस्तो अगर आपने हमारे चेनल को भी तक subscribe नहीं किया तो हमारे चेनल को कर दे subscribe और bell icon को press कर लें ताके आने वाली वीडियो